हेलो दोस्तों, मैं गीता गोयल Bagdi kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज मैं आपके लिए चटपटे से नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो आज का जो नाश्ता है ना दोस्तों, दो चम्मच तेल में ही बनने वाला है और खाने में ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। साथ में इसके बनाएँगे चटपटी सी चटनी, जो आप रोटी, पराठा, idli, डोसा किसी के साथ खा सकती हो और झटपट बनकर तैयार भी हो जाएगी। तो आज की जो रेसिपी है दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा आसान है। आप देखते ही तुरंत बनाने का मन करेगा क्योंकि घर में रखी कुछ ही चीज़ों से ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए फिर बिना देरी किए बनाते हैं फटाफट से। तो सबसे पहले एक बाउल लेंगे, बाउल के अंदर हम डाल लेंगे आधी कटोरी जितना बेसन। तो बेसन अक्सर हमारे घर में होता ही है, तो हम आधी कटोरी जितना बेसन ले लेंगे। कोई कप या कटोरी कोई सेट ज़रूर कर लीजिए। तो अगर हम नाप के बनाएँगे ना तो एकदम परफेक्ट हमारा नाश्ता बनेगा। आधी कटोरी जितनी सूजी लेंगे, आधी कटोरी जितना दही लेंगे। तो आप कोशिश करें दही है जो खट्टे वाला ही ले, तो मेरे पास ये खट्टे वाला दही नहीं है आज। तो आधी कटोरी जितना मैं यहाँ पे ले रही हूँ पानी, तो आधी कटोरी दही आधी कटोरी पानी डाल के और अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो कलर के लिए मैं हल्दी पाउडर डाल लेती हूँ, साथ में हम यहाँ पे डाल देंगे टेस्ट के अनुसार नमक। तो मैं आधी चम्मच जितना ऐड कर रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अनुसार इसमें है जो ऐड कर सकती हो। थोड़ी सी हम यहाँ पे कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे, आप चाहे तो काली मिर्च डाल सकती हो या फिर मिर्च का पाउडर भी डाल सकती हो। थोड़ी अजवाइन डालेंगे, थोड़ी सी इसमें जाएगी हींग, क्योंकि हमने बेसन डाला है तो बेसन में हींग और अजवाइन का फ्लेवर भी अच्छा आता है। साथ में ये हमारे डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। और इसी के साथ मैं यहाँ पे दो चुटकी जितना काला नमक ऐड कर रही हूँ। काले नमक से टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा नाश्ते का, तो अगर है तो ज़रूर ऐड करें। अब हम इसको है जो अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। तो सुबह का नाश्ता हो या हल्की फुल्की भूख लगी हो या कुछ चटपटा खाने का मन करे तो आप इस तरीके से बिना तेल का ये नाश्ता है जो बना सकते हो। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बहुत ही आसानी से बन भी जाता है। तो ये देख सकते हो अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। ढककर अब हम इसे रख देते हैं साइड में। इसके लिए चटपटी सी चटनी बनाएंगे। तो लगभग आपको 10 से 15 मिनट इसे ढक के रखना है। तो चटनी बनाने के लिए पैन में हम दो चम्मच जितना तेल डालेंगे। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल गर्म होने के बाद में आधी चम्मच जितना जीरा डाल देंगे और इसी के साथ में एक इंच जितना अदरक का टुकड़ा छील के इस तरीके से काट के टुकड़ों में डाल देंगे। और इसी के साथ में हम दो साबुत लाल मिर्च डाल देंगे। आप चाहे तो लहसुन भी डाल सकते हो। तो मेरे साथ क्या हुआ, मैंने लहसुन को छील के रखा कि चटनी के अंदर डालूंगी, मगर मैं भूल गई है, अब वो साइड में रखा पड़ा है। तो मैंने यहाँ पे है जो लहसुन नहीं डाला है, आप ज़रूर से ऐड करें, उससे टेस्ट और भी अच्छा आएगा। थोड़ा सा इनको है जो हम इस तरीके से भून लेंगे। जब ये थोड़ा भुन जाएगा तो यहाँ पे एक मैंने बड़ा प्याज लिया जिसे इस तरीके से मोटा मोटा है जो काट लिया, ये भी डाल देंगे। प्याज को भी हल्का सा पका लेंगे। तो इस तरीके से चटनी बनाते आना तो आप रोटी पराठा किसी के साथ खा सकते हो और बच्चों को ये चटनी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इसे हम आज बहुत ही ज़्यादा चटपटी सी बनाएंगे। तो प्याज जब हल्का सा पक जाएगा तो यहाँ पे मैंने दो बड़े टमाटर लिए हैं जिन्हें इस तरीके से बड़े बड़े टुकड़ों में काट लिया और ये भी डाल देंगे।
और इनको भी थोड़ा सा पका लेंगे। तो टमाटर के साथ में हम यहाँ पे डाल देंगे टेस्ट के अनुसार नमक। तो टमाटर डालते ही नमक डाल देते हैं तो टमाटर जल्दी से है जो गल जाते हैं, जल्दी पकते हैं। तो अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे चटपटा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे इमली ली है। तो इमली के मैंने जो बीज है वो निकाल दिए है तो थोड़ी सी हम यहाँ पे इमली डाल देंगे, इससे हमारी चटनी एकदम चटपटी बनेगी। तो ये देख सकते हो बीज निकाल के बाद में ही डालें इस तरीके से। तो अगर आपके पास इमली नहीं है तो कोई बात नहीं है, टेंशन मत लेना। आप लास्ट में जब चटनी पीसने लगें तो नींबू का रस डाल सकते हो तो उससे चटपटी बन जाएगी। ढक्कन लगा के अच्छे से इसे है मीडियम आंच पे पकने देंगे। तो एक दो बार बीच में है जो चला देंगे और देखिए कुछ ही मिनट में हमारी चटनी है जो अच्छे से टमाटर और प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे और इस चटनी को एकदम अच्छे से ठंडा होने देंगे। तो जब ये ठंडी हो जाएगी ना तभी हम पीसेंगे, गर्म को बिल्कुल भी नहीं पीसना है, नहीं तो हमारा मिक्सी जार ख़राब हो जाएगा, फिर बहुत ज़्यादा डांट भी पड़ेगी। तो ये देख सकती हो टमाटर प्याज अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। तब ठंडे हो गए तो अब हम इसे पीस लेंगे। तो एक मिक्सी का जार लेंगे, इसके अंदर सारा है जो टमाटर प्याज ये जो हमने चटनी भून के रखी है ये सारी डाल देंगे। तो जो लाल मिर्च है ना इसे इस तरीके से थोड़ा सा तोड़ के डाल देंगे ताकि आसानी से ये पिस जाए। और इस चटनी को अब बिना पानी डाले ही हमने पीसना है, तो पानी डाल के पीसेंगे तो चटनी फिर बाद में पतली हो जाएगी। तो ढक्कन लगा के अच्छे से बिना पानी डाले पीस लेंगे, बहुत ही आसानी से पीस जाएगी। तो बाद में हम मिक्सी जार धो के और फिर पानी डालेंगे तो चटनी है जो पतली हो जाएगी, इसलिए आप पहले पानी ना डालें, बाद में अपने हिसाब से कम ज़्यादा पानी इसमें ऐड कर सकती हो। तो चटनी पिस चुकी है, इसके लिए तड़का बनाते हैं, आप चाहे तो ऐसे ही खा सकती हो। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच जितना तेल गर्म किया है, तेल के अंदर डाल देंगे आधी चम्मच जितना सफ़ेद वाले तिल और इसी के साथ में थोड़ी सी हम राई डाल देंगे। और साथ में हम एक जो साबुत लाल मिर्च है ना इसे थोड़े टुकड़े टुकड़ों में तोड़ के इस तरीके से डाल देंगे ताकि चटनी दिखने में अच्छी दिखे। और इसे थोड़ा सा इस तरीके से चला लेंगे और ये तड़का हमारी चटनी के ऊपर जाएगा तो हमारी चटनी थोड़ी दिखने में भी टेम्पटिंग लगेगी और तिल का टेस्ट और राई का टेस्ट इसके साथ बहुत ही मस्त आता है चटनी के साथ। तो ये हमारी चटनी बनकर तैयार हो गया, इसे रख देते हैं साइड में। तो अब आप इस चटनी को ना किसी भी स्नैक्स के साथ है जो एंजॉय कर सकते हो। तो चलिए अब फटाफट से बनाते हैं इसके लिए चटपटा सा नाश्ता। तो नाश्ता बनाने के लिए जो हमने सूजी और बेसन को भिगो के रखा है ना, इसे लगभग पंद्रह से बीस मिनट ही हो गए हैं। और ये देख सकते हो अच्छे से है जो ये गाढ़ा भी हो गया है। तो आपको लगभग पंद्रह बीस मिनट है जो इसे रखना है। अब दो मिनट तक लगातार अच्छे से इसे है जो फेंटना है। तब इस नाश्ते को फ्लेवरफुल बनाने के लिए कुछ इसमें चीज़ें ऐड कर देते हैं। तो एक चम्मच जितनी ग्रेट की हुई अदरक डाल देंगे, साथ में एक हरी मिर्च को बारीक बारीक काट के डाल देंगे। एक मैंने छोटा प्याज लिया जिसे बिल्कुल बारीक काट लिया है, तो बिल्कुल बारीक काट के ही डालना है और अच्छे से इसे है जो मिक्स कर देंगे।
तो अगर आपके पास हरा धनिया है तो थोड़ा आप हरा धनिया भी बारीक काट के इसमें है जो ऐड कर सकती हो। तो मेरे पास हरा धनिया नहीं है, अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। और अब इस नाश्ते को फुलाने के लिए हम यहाँ पे डालेंगे मीठा सोडा। तो आप चाहे तो इनो डाल सकते हो, मगर एक गलती बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि मैंने इसमें डाला है हल्दी, और हल्दी के साथ नींबू डालने से ना नाश्ते का कलर है जो रेड हो जाता है, और मेरे साथ ऐसा ही हुआ। तो इनो है, इनो डाल सकते हो आप इसके अंदर, या फिर आपके पास दही खट्टे वाला है ना तो आप क्या कर सकते हो, सिर्फ इसमें मीठा सोडा डाल कर अच्छे से हल्के हाथ से मिक्स कर लीजिए। तो मेरे पास दही खट्टा नहीं था, इसलिए मैंने सोचा थोड़ा खट्टे के लिए हम नींबू डाल देते हैं। तो नींबू डालने से बाद में जब मैंने नाश्ता बनाया तो वो रेड कलर का बन गया है। आपको कलर अगर येलो कलर का चाहिए नाश्ता तो आप नींबू का रस ना डालें, दही या तो खट्टा लीजिए या फिर इनो डाल सकते हो आप। तब एक बड़े से बर्तन में मैंने दो ढाई गिलास जितना पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। पानी में अच्छा सा उबाल आ गया। इसके ऊपर एक छलनी वाली है जो ये जाली वाली छलनी रख देंगे। तो मेरे पास ये जाली वाली है परात है, आप कोई भी जाली वाला या इस तरीके का कोई स्टेनर रख सकते हो। इसके ऊपर हल्का सा तेल लगा देंगे, फिर आधी करची जितना मिश्रण भर के डाल देंगे। मिश्रण को फैलाएंगे बिल्कुल भी नहीं, अपने आप ही फैलने देंगे। और जब पानी में उबाल आ जाए ना, बाद में आपको है जो ये इस तरीके से मिश्रण डालना है। अब हम इसमें थोड़ा सा लुक अच्छा देने के लिए थोड़ी सी कलौंजी डालेंगे। आप कुटी हुई लाल मिर्च डाल सकते हो या ऐसे ही रख सकते हो। और अब हम क्या करेंगे, ढक्कन लगा के आंच को मीडियम कर देंगे, इसे लगभग दो मिनट तक पकने देंगे। दो मिनट में ही अपने आप है ये पक जाएगा। तो याद रहे मिश्रण आपको पतला नहीं रखना है। आधी कटोरी दही, आधी कटोरी पानी डाल के अच्छे से घोलना है। इससे ज़्यादा पानी या दही ना ऐड करें, नहीं तो पतला हो जाएगा, तो फिर छलनी के नीचे है जो टपकने लग जाएगा। जब दो मिनट हो जाएगी तो इस तरीके से उतार लेंगे ढक्कन को। तो ये देखिए कलर लाल हो गया है। तो ये मेरी गलती की वजह से हुआ है, आप ऐसा ना करें, मैंने बता ही दिया है। अगर हल्दी डालें तो नींबू ना डालें। और इस तरीके से अब जब हल्का सा ठंडा हो जाए ना तो हम इसे निकाल लेंगे। तो एक बार आप गैस को है जो बंद कर दीजिए, बस हल्का सा ठंडा होने के बाद में आप इस तरीके से निकाल सकते हो, बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। और बस इसी तरीके से बाकी नाश्ता है वो भी बना लेंगे। तो फिर से हम यहाँ पे थोड़ा सा तेल लगा देंगे इस तरीके से, हल्का सा बस तेल लगाएंगे। आप चाहे तो कपड़े से पोंछ भी सकते हो, मगर दो तीन नाश्ता बनाने के बाद में पोंछे। फिर से डालिए और इसे पकने दीजिए। थोड़ी कलौंजी डाल दीजिए, तो कलौंजी से टेस्ट भी अच्छा आएगा, साथ में दिखने में बहुत ही मस्त दिखता है। इस तरीके का नाश्ता एकदम यूनिक लगेगा। तो इस तरीके से थोड़ा सा डाल दीजिए, फिर से ढक्कन लगा कर इसे मीडियम आंच पे दो या ढाई मिनट तक पकने दीजिए। तो जिस बर्तन में हमने पानी डाला ना, जब दो तीन नाश्ता बना लेना तो उसमें पानी फिर से ऐड कर दीजिए, क्योंकि उबलते उबलते पानी है जो कम हो जाएगा। और ये देख सकते हो सारा नाश्ता है जो मैंने बना लिया है। तो एक कटोरी लगभग सूजी और बेसन में इतना सारा हमारा नाश्ता बन गया है। और बिना तेल का, बस कलर थोड़ा दिखने में अलग लग रहा है आपको, मगर खाने में टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा। साथ में हम इसके चटनी रख लेते हैं चटपटी सी, और इस चटपटी सी चटनी के साथ आप भी इंजॉय करें। एकदम सुपर सॉफ्ट बिना तेल का हमारा हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करना। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।